ये तीनों कानूनों को में सियासत में किसी कानून के विरोध का ये अंदाज पुराना है सदन में कानून की कौपी फार दी जाए दिल्ली के मुख्यमंत्री ने भी वही किया दिल्ली विधान सबा के विशेश सत्र के दौरान मुख्यमंत्री ने खृशी कानून की कौपी फार दी और केंदर पर जम कर निशाना साधा भारतिय जन्ता पार्टी ने चुनाओं को कितना महंगा कर दिया कितना पैसा खर्च होता है चुनाओं के अंदर कितना पैसा खर्च होता है ये कानून किसानों के लिए नहीं बनाए गए ये कानून भारते जंता पार्टी के चुनाओं की फंडिंग कराने के लिए बनाए गए दरसल बात पंजाब के सियासत की है के जिवाल को कॉंग्रेस के सामने अपने को साबित करने की चुनौती है क्योंकि कॉंग्रेस ने कृशी कानूनों के विरोध का ज्छंडा बुलंड कर रखा है उधर किसानों की बात करते करते राहूल गांधी ने एक बार फ्यर चीन को लेकर सरकार के ख़लाप मोर्चा खोल दिया राहूल गांधी ने रक्षा पर पार्लमेंटरी स्टाइडिंग कमिटी की बैठक से वोग आउट कर, सियासत के बवाल में नया मोर्चा खोल दिया पहले से ही उनकी उपस्तिती के ट्राक रिकॉर्ड पर हो हल्ला करने वाली बीजेपी अब और हमलावर हो गई है केंद्रमंत्री प्रकाश जावडेकर ने फॉरं याद दिलाया कि पिछले डेड़ साल में राहूल गांदी ने 14 में से सिर्फ दो पर्लेमेंट्री स्टैंडिंग कमिटी ओन डिफेंस की मीटिंग अटेंड की है और सरकार पर हमले कर रहे है उन्होंने सीधा रोप लगाया कि वाक आउट कर राहूल गांदी ने संसदिय प्रक्रिया और समवैधानिक संस्थाओं की मर्यादा तोड़ी है वो ये भी बोलना नहीं चुके कि राहूल गांदी जब सत्ता में थे तब भी उन्होंने ओर्डिनन्स को फार समवैधानिक संस्थाओं का अपमान किया था का अपमान है जानकारी दे रहे थे सूत्रों के हवाले से जानकारी है कि राहूल गांदी ने तभी हस्तक शेप की और कहा कि देश के सियासत दानों को सेना की युनिफॉर्म पर चर्चा करने के बजा है राश्ट्र सुरक्षा के एहम मसलों पर चर्चा करनी चाहिए सेना की वर्दी का मसला सेना पर ही छोड़ दे इसमें दखल अंदाजी ठीक नहीं बैठक में तो ये चर्चा हो कि आखिर देश के लद्दाक में क्या तैयारी है चीन के खलाफ हमारी क्या रणनी थी है कॉंग्रेस पार्टी का आरोब है कि चैमें ने राहूल गांधी को इस पर बोलने नहीं दिया जिसके बाद उन्होंने वौक आउट कर दिया उनके साथ ही बाकी दोलो कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने भी बैठक का पहिशकार कर दिया अब बीजेपी राहूल गांधी के वौक आउट पर हमलावर है वहीं संसद के शीत कालीन सत्र रद किये जाने पर कॉंग्रेस महा सचिप प्रियांका वाडरा गांधी ने सरकार को घेरा कुरोना काल के बीच में संसद चलाकर भाजपा सरकार ने अरबपती मित्रों के लिए बनाए गए क्रशी कानूनों को तो पास करा दिया लेकिन किसानों की मांग पर 11 किसानों की शहादत वबाबाराम सिंग के आत्महत्या के बावजूद किसान बिलों पर चर्चा के लिए संसद नहीं खोल सकती इतना ज्यादा अहंकार और असंवेदन शीलता रक्षा पर पार्लिमेंट्री स्टनिंग कमिटी की बैठक से लेकर संसद के शीप कालीन सत्र पर किसान आंदोलन के पीच सियासर गन्म हो चुकी है आज तक प्योरो नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले